नमस्कार साथियों, CBVikal ITI guru में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज का ये वीडियो दिल्ली iTi वालों के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। एक महत्वपूर्ण सूचना आप लोग के लिए आई है। आप सभी को बता दें कि आपकी जो फाइनल मेरिट लिस्ट है ये 24 जुलाई को जारी होगी। 24 जुलाई को आपको पता चलेगा कि आपको कौन सा कॉलेज मिला है और फिर आपको पता चलेगा कि आपको कौन सा ट्रेड मिला है। इसके बाद दोस्तों आपको कॉलेज में जाकर एडमिशन कराना होगा, लेकिन एडमिशन कराने से पहले यहाँ ऑफिशियल साइट पे एक महत्वपूर्ण गाइडलाइन जारी हुआ है। यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि जो फर्स्ट मेरिट लिस्ट है इसके लिए एक निर्देश जारी हुआ है, एक गाइडलाइन जारी हुआ है। आप इसको ज़रूर देखें, क्योंकि अगर जिनका नाम फर्स्ट में आएगा, अगर वो ये वीडियो नहीं देखेंगे या फिर एक गाइडलाइन जो यहाँ पर निर्देश दिया गया है उसे नहीं पढ़ेंगे तो हो सकता है उनका एडमिशन ना हो पाए। इसीलिए दोस्तों आपके जानना ज़रूरी है। चलिए इसको डाउनलोड कर लेते हैं और आपको बताते हैं इस गाइडलाइन में क्या निर्देश दिए गए हैं। दोस्तों मैंने यहाँ पे निर्देश देखिए डाउनलोड कर लिया है, जो गाइडलाइन है मैंने डाउनलोड कर लिया है। यहाँ पे देखिए 24 जुलाई को टेंटेटिव मतलब कि संभावित यहाँ पे तिथि दिया गया है कि आपकी जो फाइनल मेरिट लिस्ट ये जारी हो जाएगी। अब मान लेते हैं जिनका फर्स्ट लिस्ट में नाम नहीं आता है उनको सेकेंड लिस्ट के लिए वेट करना होगा, आगे अपडेट किया जाएगा। मेन चीज़ दोस्तों आपको यहाँ पे जो है वो जानना ज़रूरी है। जैसे जैसे फर्स्ट लिस्ट में नाम आता है तो फर्स्ट लिस्ट में जो है नाम आने के बाद आपको 25 से लेकर 28 तक जो है आपको जाके उस कॉलेज में एडमिशन कराना होगा। इसके बाद यहाँ पे दिया है फ्रीजिंग मीन्स और अपग्रेडेशन मीन्स ये क्या है इसको भी समझ लीजिए। जैसे मान लीजिए आपका फर्स्ट लिस्ट में नाम आता है और आपको ट्रेड मिलता है फिटर, ठीक है, मान लेते हैं आपको फिटर मिल जाता है। तो अगर आप एडमिशन कराना चाहते हैं तो आपको फ्रीजिंग यहाँ पे पॉइंट जो है ये ऑप्शन चूज करेंगे। इसका मतलब है कि जो आपको ट्रेड मिला है उसी पे आप जो है आप, आप जो है अपना एडमिशन कराना चाहते हैं, इसको बदलना नहीं चाहते हैं। लेकिन मान लेते हैं आपका फर्स्ट लिस्ट में नाम आता है और आपको मान लेते हैं कि जो है मिल जाता है वेल्डर, ठीक है, मान लेते हैं आपको वेल्डर मिल जाता है और आप इसे चेंज करना चाहते हैं कि मुझे जो है डीजल मैकेनिक चाहिए, मान लेते हैं आपको चाहिए डीजल मैकेनिक, तो आपको चेंज करना होगा इसको। तो चेंज करने के लिए आपको अपग्रेडेशन के जो है ये ऑप्शन चूज करना होगा। इसके बाद दोस्तों जब आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, अपना अपग्रेड करेंगे कि अपनी जो सीट है, जो कॉलेज है मनपसंद नहीं मिला है, तो उसे चेंज करने के लिए आपको ये ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा। जब ये सेलेक्ट करेंगे तो आपको जो है यहाँ पे देखिए जो अगली लिस्ट जारी होगी इकतीस जुलाई से लेकर दस अगस्त जो है यहाँ पे, सॉरी एक अगस्त तक, सॉरी एक अगस्त तक जो है इकतीस जुलाई से लेकर एक अगस्त को यहाँ पे आपका संभावित जो है वो जारी हो जाएगा। इसके बाद जो है आप एडमिशन करा सकते हैं, आपका अपग्रेड हो जाएगा। अब दोस्तों इसके बाद ये तो पॉइंट हो गया। अब आगे यहाँ पे देखिए कहा गया है यहाँ पे ओनली फ्रीजिंग प्रेफरेंस है जो है कैंडिडेट उनके लिए है कि जो लोग एडमिशन कराना चाहते हैं उनको जो है फिजिकल रिपोर्ट करना होगा। 25 जुलाई से लेकर 28 जुलाई तक आपको उस कॉलेज में जाना होगा। कॉलेज का जो टाइम है यहाँ पे दिया गया है 9 बजे से सुबह 9 बजे से साढ़े चार बजे तक जो है आप कॉलेज में जाके वहाँ पे अपना सीट अलॉटमेंट जो है अपना मतलब कि एडमिशन करा सकते हैं। ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स और फोटो कॉपी भी आपको लेकर जाना है। देखिए यहाँ पे दिया गया है कि आपको जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है ये और उसकी फ़ोटो कॉपी भी आपको लेकर जाना है।
फोटोकॉपी में आपको सेल्फ अटेस्ट जरूर करना है, फोटोकॉपी को ध्यान रखेंगे। जैसे मान लीजिए आपका ये डॉक्यूमेंट है, फोटोकॉपी है, तो नीचे आपको यहाँ पे जो है जो है यहाँ पे अटेस्ट कर देना है। जैसे मैं मान लो साइन कर रहा हूँ, आप इस अपना नाम लिख देंगे, साइन कर देंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन दिया गया है कि जो है आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लेकर जाना है, ये सबसे महत्वपूर्ण है। ये डॉक्यूमेंट्स में देख लीजिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लेकर जाना है। जैसे बात करें यहाँ पे कॉपी ऑफ अलॉटमेंट लेटर का, जो भी आपका लेटर जारी हुआ है, जो फर्स्ट लिस्ट जारी हुआ है, उसमें आपका नाम आएगा, आपका जो है ट्रेड का नाम आएगा, आपका कॉलेज का नाम आएगा, तो वो डाउनलोड करके आपको प्रिंट आउट निकाल लेना है, वो आपको साथ में लेकर जाना होगा। ये ज़रूरी है, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये, ये लेकर जाना होगा। डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पे दिया गया है कि जो है डाउनलोड ऑनलाइन फॉर्म जो है एडमिशन पोर्टल से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद यह ऑल ही, जो है हिज ओरिजिनल सर्टिफिकेट, आपको जो है जितने आपके ओरिजिनल सर्टिफिकेट है, जैसे कि आपने हाई स्कूल का लगाया होगा तो आपका हाई स्कूल का मार्कशीट और सर्टिफिकेट हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद जो है आपका जो है आधार कार्ड हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देख लीजिए, मैं बाद में यहाँ पे बता देता हूँ आपको क्या क्या लेकर जाना है। आपको जो है मार्कशीट और सर्टिफिकेट हो जाएगा, ठीक है। मार्कशीट सर्टिफिकेट मतलब ये होता है जो हाई स्कूल में आपका मार्कशीट है जिस पे जो है आपकी जो है पूरे सब्जेक्ट के नंबर होती है, वो मार्कशीट हो जाता है। और सर्टिफिकेट का मतलब ये होता है इसमें आपका नाम रहता है, कॉलेज का नाम रहता है, कौन सा डिवीज़न पास है वो सब रहता है, इसमें अंक जो है वो नहीं रहता है। तो यही दोनों होता है, दो लेकर जाना है। अब तो दोनों एक ही में आने वाला आने लगा है कि आपका जो मार्कशीट है सर्टिफिकेट दोनों एक ही में आता है, तो आपको एक ही लेकर जाना है। इसके बाद दोस्तों कैटेगरी जो सर्टिफिकेट है, आप एस सी एस टी में है, ओ बी सी में है, ई डब्ल्यू एस में है, अगर आप जो है जनरल कैटेगरी में है, ई डब्ल्यू एस लगाए हैं तो आपको ये लेकर जाना है, इसका सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, तभी आपको जो है इसका बेनिफिट मिल पाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर जनरल का कोई सर्टिफिकेट नहीं लगेगा, सिर्फ यही यहाँ पर S C S T O B C E W S का लगेगा। इसके बाद सब कैटेगरी में जैसे कि अगर आपको जो है डिफेंस से कोई है, कोई एन सी सी किया है, कोई जो है इस पर्सन में माइनॉरिटी में आता है, तो आपको ये डॉक्यूमेंट्स लेकर जाना है। जो भी आप जिस प्रकार से अपना फॉर्म भरे होंगे उस प्रकार से अपना देख लीजिए और लेकर जाइए। अगर आप बेटेज में कोई लगाए हुए हैं रूरल का या डिफेंस का, तो आप जो है वो सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पे दिया गया तीसरा नंबर देख सकते हैं, कहा self attested photocopy document of the allotted I T Is, जो आपके जो पूरे डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे जो अलॉट किया गया है उसको फ़ोटोकॉपी करना है और मैंने बता दिया कि सेल्फ अटेस्ट करना है। नीचे आपको यहाँ पे सेल्फ अटेस्ट करना मतलब अपना साइन करना है, उसको कहते हैं सेल्फ अटेस्ट करना। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे मेडिकल सर्टिफिकेट, मेडिकल सर्टिफिकेट आपको गवर्नमेंट हॉस्पिटल से बनवाना है, ठीक है। मेडिकल सर्टिफिकेट का एक प्रारूप मैं आपको दिखा दूंगा, उसी को प्रारूप को आप डाउनलोड करना है। इसके बाद दोस्तों सेल्फ अटेस्ट जो है प्रोबेशन रैंकिंग ये आपको नीचे मिल जाएगा, अभी दिखा देंगे, और अंडरटेकिंग वाले भी आपको नीचे मिल जाएगा। और यहाँ पे देखिए सेल्फ है अटेस्ट करेक्टर सर्टिफिकेट, मतलब कि जो प्रारूप, ये सब कुछ प्रारूप आपको यहाँ पे नीचे मिल जाएगा, सिर्फ आपको अपने खुद से जो है उसे बन बनना, बनाना है, उसको भरना है, ठीक है। कहीं जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, कहीं दूसरे जगह जाके बनवाना नहीं पड़ेगा। इसके बाद आधार कार्ड होना चाहिए पास, ठीक है। और इसके बाद जो है थ्री मतलब तीन फ़ोटो आपके पास होना चाहिए। अब दोस्तों यहाँ पे कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट है, जैसे कि मैं बात करूँ कि आपका अंडर टेकिंग वाला है, ठीक है, रैगिंग वाला है और मेडिकल सर्टिफिकेट, और जो इसके बाद जो है ये सर्टिफिकेट जो नीचे आपको यहाँ पे आएंगे तो आपको नीचे यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे मैं नीचे दिखा दूँ, जैसे देखिए यहाँ पे मेडिकल सर्टिफिकेट, ये मेडिकल सर्टिफिकेट का प्रारूप है, यही प्रारूप आपको जो है प्रिंट आउट निकाल लेना है दुकान पे जाके, और यही जो है आपको जो है गवर्नमेंट में हॉस्पिटल में जाके इसको जो है किसी गवर्नमेंट डॉक्टर से जो है इसको बनवा लेना है बढ़िया से। इसको यहाँ पे देखिए दिया गया है मेडिकल ऑफिसर का यहाँ पे जो है पूरा रजिस्ट्रेशन नंबर वगैरह रहेगा, बिना रजिस्ट्रेशन नंबर के जो है फर्जी हो जाएगा, रजिस्ट्रेशन नंबर होना चाहिए। इसके बाद साइन करेंगे, अपना मोहर लगाएंगे, इसके बाद जो है रजिस्ट्रेशन नंबर लिखेंगे, आपका हो जाएगा। अगर मान लेते हैं आप प्राइवेट डॉक्टर से बनवाते हैं तो आपका जो डॉक्टर होना चाहिए वो ये एम बी बी एस होना चाहिए, ठीक है। अगर एम बी बी एस नहीं है तो फिर आपका फर्जी हो जाएगा, तो सोच समझ के बनवाना है। इसके बाद दोस्तों आपको नीचे आना है, यहाँ पे दिखाई दे करेक्टर सर्टिफिकेट, ये भी आपको अपने हाथ से भर लेनी है, बहुत आसान है भरना, कुछ ज़्यादा है नहीं, नाम वगैरह भरना है, ठीक है। इसके बाद जो है अपना साइन वगैरह कर देना है, एड्रेस वगैरह भर देना है, ठीक है। अगर स्टाम्प वगैरह है तो कोई दिक्कत नहीं, छोड़ देंगे उसको, अपना बस साइन कर देंगे, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे जो है अपने गार्जियन का साइन भी करा लेना है। इस यहाँ पे देख सकते हैं रैगिंग का है, ये पूरा रैगिंग का पूरा सर्टिफिकेट इसको डाउनलोड कर लेना है, इसको खुद से भर लेना है, ठीक है। इसके बाद अंडरटेकिंग वाला है, इसको भी खुद से भर लेना है, कुछ ज़्यादा कुछ करना नहीं है। अगर भरने में कोई दिक्कत होती है तो कमेंट कर सकते हैं, पूरा जवाब का दिया जाएगा। दोस्तों ये डॉक्यूमेंट्स आप तैयार कर लीजिए, अगर डॉक्यूमेंट्स नहीं होगा तो एडमिशन भी नहीं होगा। सोच समझ के पूरा काम करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.